भूमी अनया से रोमान्स करेंगे कार्तिक आर्यन शुरू हुई पती पतनी और वोके रीमेक की शूटिंग बलेवुड एक्टर कार्तिक आर्यन खूब चर्चा में है इन दिनों कार्तिक को एक के बाद एक बड़ी फिल्म हाथ लग रही है पिछले साल फिल्म सोनू के टीटू की स्वीटी के जरिये दर्शकों के दिलों पर चाने वाले कार्तिक के पास इन दिनों फिल्मों के अफ़र्स जम कर आ रहे है कार्तिक की बढ़ती पपुलेरिटी और स्टारडम अब उन्हें बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स दिल ला रहा है बीते दिनों ही कमफर्म हुआ है कि कार्तिक जल्द ही पती-पतनी और वो के रीमेक में नज़राएंगे इस फिल्म में कार्तिक के साथ अनया पांडे और भूमी पे नेकर नज़राएंगी अब लीजिये इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है हाल ही में फिल्म के प्रोडियूसर भूशन कुमार ने सोशल मीडिया पर एक पिक्चर शेर की है जिसमें फिल्म का क्लैप बोर्ड दिख रहा है साथ ही फिल्म की कास्ट अनकूद दिख रही है इस पिक्चर को शेर करते हुए उन्होंने बताया है कि फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है बीते दिनों ही फिल्म की ओफिशिल अनाउंसमेंट हुई थी जहां फिल्म के स्टार्स के नाम खुलासा हुआ था पती पत्नी और वो साल 1978 में आई थी इस फिल्म को भी आर चोपड़ा ने बनाया था फिल्म में पती, पत्नी और सेक्रेटरी के अपेर की कहानी थी वहीं इतने सालों बाद अब इस फिल्म को जूनो चोपड़ा और अब में चोपड़ा बना रहे है फिल्म में कार्तिक आरेन संजीव कुमार के रोल में होंगे अनया पांडे फिल्म में कार्तिक की सेक्रेटरी का रोल करेंगी जो कि पती पतनी और वो मेरंजीता कॉर ने प्लिक किया था इसके अलावा विद्या सिनहा ने जो रोल किया था उसे भूमी पेड नेकर प्लिक करेंगी जो कि कार्तिक की पतनी का रोल होगा आपको बता दें कि बीते दिनों ही खबर आई थी कि फिल्म में पहले तापसी पनू थी जिसके बाद भूमी पेड नेकर ने उन्हें रिप्लेस कर दिया तापसी के बाहर जाने से वो काफी नाराज भी हुई थी खिर अब इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है